नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका निको फैमिली ब्लोक्स में और मैं हूँ नताशा एक वीडियो डाली थी मैंने पहड़ी फैमिली के लिए उस पर काफी सारे कॉमेंट्स आ रहे थे और कुछ मुझे बाते ऐसे भी करनी थी जो कि उस वीडियो में क्लियर नहीं हुई थी तो हाजिर हु ने सबकुर्ण राउट आपका क्लियर कर दूँगी कि क्या मामलशक क्या मैंने उस वीडियो में बोला है और और कहां से फूल गया ये वात है मैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले तुमर्रीक्विट्स करना चाहूंगे अकर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीज़ेगा बोलती नियों अक्सर में बहुत कम बोलती हो आज बोल लिए तो कर देना यार प्लीज तो मैंने उसमें बताया था कि भाई मामी है जो पाड़ी सब कुछ बता दूंगी वह चीज मुझे गरत लेगी थी लेकिन मुझे आगे पीछे की जाता बातों को उस वक्त नहीं पता था मैं पूरा बैं पता देती हूं आपको कि क्या हुआ था आप लोग मुझसे पूचे थे कि किसकी लाइवे किसकी लाइवे तो ऐसा नाम तो मै काफि घंटे की लाइव ती उस में कोश्टाम बात में इनकी मम्मी जो थी मतलब मामी थी वहाई मामी के लड़गे का चैनल है जिनका नाम गोतम है उनका चैनल है अब उनका चैनल इसी नाम से जैसे इनका होता था ना पहले इंडियन यूट्यूबर और फिरिंग का नाम तो ऐसे गोतम का भी है आप नाम समझेगे तो क्या हुआ है कि जब गोतम ने चैनल खोला था तो पाड़ी फैमिली के तरफ से उनको कुछ भी सपोर्ट करेंगे लेकिन भाइक को जो मामा का लड़का उसको सपोर्ट किया अधर यूट्यूबर ने जब उनको पता चला कि उनसे लेटिड है तो आधर यूट्यूबर ने सपोर्ट किया लेकिन वहाँ पर पहाड़ी फैमिली को पिलकुल भी अच्छा नहीं लगा था अब चल रह क्ताओं जो सब चीजे तो जो मामी का बेटा है वो खोटी जीजा का दोस्त अगई आप दोनों कि आपस में दोस्ती यह एक पाड़ी फैमिली को पहले ही मामी के से फैमिALLY प्रीजा के बीटर से ठीजा का दोस्त उस Leh नहीं झाल पर मैंद मामी लें ने कोई बवाल ले कि है अब पता देते हैं कि शुरुवात कहां से हुई शुरुवात की थी पहाड़ी फैमिली वालों ने अब आप किसी को भापी ले सकते पहाड़ी फैमली वाले अपनी information प्राइवेट information जो है चोटे जी जा के खिलाव किसी को दे रहे हैं अब आप समझेगा चीज को दोनों ही देते हैं जीजा भी देता है किसी यूट्यूबर्स को और पाड़ी फैमली भी देते हैं इसलिए मैं कहते हूं कि मैं किसी एक की तरफ नहीं हूँ यहां पर क्यों कि यहां मुझे दोनों ही गलत दिखाई देते हैं दोनों अ अपनी information किसी को दे रही है जैसे उनका नाम शुरू होता है नामें यहाँ पर नहीं ले सकती तो महाँ पर जब तो छोटी ती थी उनको information देती अब उनको information जब तक जीजा की दे रही थी तब तक भी उनको थोड़ी गाली अपड़ी सब कुछ बढ़ा लेकिन वहाँ उन्हों जाते बोली गई थी कि छोटी जो मामी है मतलब जो इनकी मामी है इनके किसी मामा की death हो गई होगी तो जो यह मामी है जिनका बेटा भी YouTube पर है वो इनकी property हड़पना चाहते हैं वो उनको हिस्सा नहीं दे रहे इसलिए party family और मामी में अनबन है क्योंकि party family चाहती है कि हिस्सा दूसरों को भी मिले और यह चाहते हैं कि बस हिस्सा हमारी पास में रहे दूसरे बच्चे के साथ में नारे ऐसे claims किये गए थे दर की तरफ से तो जो कि मामी ने आकर ठुकरा दिया है कि यह बात है सच नहीं है party family बदराम करने में लग दिया है including उनके बच्चों के बारे मे भी काफी बाते बोली गए मामी के बच्चों के बारे में भी वो जो चैनल है रियक्शन वाला जिसको चोटी फैमिली वो party family की तरफ से न्यूज जाती है अब यह लोगों को इसलिए पता है कि party family की तरफ से न्यूज जाती है क्योंकि बहुत सी private बाते ऐसी है जो सिर्फ party family क को गुस्सा आगया मामी ने अपने बच्चों को तो कुछ नहीं बोलने दिया लेकिन खुद जो की इनके खिलाफ यानि की पाड़ी फैमिली के खिलाफ जो चैनल थे उनकी लाइव में आई वहां पर मामी ने क्लियर किया कि भाई मैं यह सब चीजें नहीं बोलना चाहती थ मेरे दामाद को सब को बदराम कर दिया हो लेकिन फिर भी मैं अपने बच्चों को इतनी परमीशन ने दी कि उनके बारे में कुछ खिलाफ में आके बोले लेकिन मैं बोल रही हूं और अब मैं इतनी जादा परिशान होगी हूं कि यह लोग नहीं सुधरे क्योंकि मैंने इन देगी और एक्षिन वाली अगर कुछ बोलेगी हमारी फैमिली के खिराब तो मैं सारी पोल खोड़ूंगी लड़कियों के बारे में तो यह पूरी बात थी जो मामी ने कहीं बाकी मामी ने ऐसी कुछ पर्सनल इंफरमिशन लीक नहीं की मामी ने का क्यों मैं इनको बार में सब कुछ जानती हूं मैंने इनको पाला है और इसके बाद में मामी की लाइफ काट दी गई यानि कि बच्चों के दुवारा मामी की लाइफ कटवा दी गई मामी ओफलाइन चली गई तो यह था पूरा मैटर जोक हुआ है इनके बीच में और आपको मैं एक बात बता दूँ अगर आप इनको स्टार्टिंग से देख रहे हैं या नहीं भी करें देख हूं ना इस तरव हूं तो इन में से कोई सब्सक्राइब कर तो ये लोग ये काम करते हैं अब जिसको ये लग रहा है कि एक फैमिली सही है दूसरी नहीं है नहीं दोनों तरफ से हो रहा है लेकिन हाँ ये जो बदनाम करने का सिलसिला है ये जब सिलसिला है ये कहीं न कहीं पहाड़ी फैमिली के तरफ से शुरू हुआ था लेकिन मैं ये भी नहीं है बहुत से secret ऐसी बाते हैं जो कि छुपाई जा रही हैं हम भी नहीं बता सकते क्योंकि मैं वह बाते नहीं उचालती हूं जो कि किसी की life नहीं आई है और अगर वे बाते सामने आई तो इनकी दोनों की यह लाइफ बरबाद हो जाएगी इधर भी और उधर भी लाइफ बर बाद हो जाएगी तो इसलिए हम लोग बाते नहीं उचाते लेकिन जो इस तरीके की प्राइबेट बाते किसी के अगर उचाल रहे हैं तो वह हम गलत मानते हैं जब तक वह खुछ शोचल मीडिया पर आकर नह नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाई बाई प्लेस चानल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक चरू कीजिएगा थैंक्यू सो मच